हेलो डियर एक्वेरियस हम लोग आप लोगों के लिए इंजल मेसेज़ेस देख लेते हैं क्या है न्यू येर के लिए जिनकी भी संसाइन या मून साइन एक्वेरियस है वो ये मेसेज़ेस देख सकते हैं अब जब रीडिंग देख रहे हैं हो सकते हैं नेक्स येर के एंड एंड में आपकी सिचुवेशन से वह इंप्रूव हो जाए और आपकी विशिस है वह मैनिफेस्ट हो जाए जो शयद आप बहुत टाइम से जिसके वेट में है मुझे यहां पर मैलेज लग रहा है इंप्रूविंग हेल्थ अगर आप बहुत टाइम से अपनी हेल्थ को लेके प्रॉब्लम में हैं आपकी हेल्थ सही नहीं चल रही है तो विट इन वन यर के बाद चीज़े ठीक होंगी इंप्रूव होंगी वह पूरी तरीके से वन यर लगेगा चीज़ों को ठीक होने में मेरेज के लिए अगर आप सोच रहे हैं मेनिफेस्ट कर रहे हैं उसमें भी वन यर ही आपको टाइम लगने वाला है कि अगर आपकी फैमिली सपोर्स नहीं मान जाई या भी तो आगे चलके मान जाएगी अगर आप कंसीव करने की ट्राय कर रहे हैं मैरेड है बहुत टाइम से पर फीमेल्स यह एक और मेसेज बहुत ही स्ट्रॉंग आ रहा है आपका हर्ट चक्रा बहुत ही अच्छी वाइब्रेशन में जो भी यह रीडिंग देख रहे हैं है जाे स्ट्रॉंग बहुत ही अच्छी बहुत ही हिरुक आ बहुत ही चीज़ होने वाहला में थो बहुत ही ह таких स ace of these काड भी हमारे पास उसी तरीके हाह है आप बहुत अच्छी vibrations में हो अपनी इस vibrations को किल मत करना 2023 में भी happy वाली vibrations में रहना, ठीक है? अच्छे अच्छे positive affirmations यूज करें अपनी life में और एक growth की तरफ बढ़े अपनी routine को कुछ ऐसा बना है कि आप नीचर में अपना time spent करें freeze के पास में कुछ healing energies होती है जैसे अगर कहीं पर आपके पास में आसपास में एक साफ सुथ्री नदी हो जोकि अभी के लिए थड़ा possible time है इतना pollution हो गया है तो वहाँ पर जाने के ट्राय करें, beach हो अगर garden हो आपका गड़ में भी garden हो तो आप उसके पास भी बैठ सकते हैं आपको नीचर बहुत ही जादा healing देने वाला है तो यह tips जरूर ट्राय करें यह थे आप लोगों के लिए messages मिलते हैं गड़ी reading में तब तक के लिए बाई God bless you झाल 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 झाल